नमस्कार संस्कृत के प्रिय विद्यार्थी, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है magnet brains Hindi medium पर। मैं पंकज तिवारी। जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि मैं बहुत जल्द सूक्तिमौक्तिकम् पार्ट का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन लेकर के आऊंगा, तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। अर्थात परीक्षा के लिए बहुत ही श्रेयस्कर रहता है, इसमें समय का अंतराल कम होता है और परीक्षा में हम एक बार में पूरे पाठ पर नजर डाल लेते हैं। तो जल्दी से जल्दी आप लोग तैयार हो जाएं, रेडी हो जाएं। क्यों? क्योंकि बहुत सारी चीजें यहाँ पर आपको मिलने वाली है, ध्यान रखिएगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि Magnet Brains के द्वारा कक्षा सातवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के बहुत सारे नोट्स तैयार किए गए हैं शिक्षकों के मार्गदर्शन में। तो आप लोग जल्दी से संपर्क करिए। उसके लिए करना क्या होगा आपको, तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे जाएंगे तो ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त हो जाएगी। ध्यान रखिएगा, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं जो आपकी क्लास रहेगी कक्षा नौवीं संस्कृत Shemushi प्रथमो भागः suktimouktikam कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, ध्यान रखिएगा। ठीक, चलें आगे बढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, कंप्लीट चैप्टर में हम लोगों ने part one, part two, part three के रूप में पूरे पार्ट को हम लोगों ने अच्छे से पढ़ा, वही है। इसमें हम लोग थोड़ा सा गति प्रदान करेंगे और लेकिन आपको मैं बता दूं सूक्तिमौक्तिकम् का यहाँ तात्पर्य क्या है। मतलब ऐसी उक्तियां, ऐसी अच्छी उक्तियां जो हमारे जीवन के लिए, हमारे पाठ के लिए, हमारे नंबरों के लिए बहुत ही श्रेयस्कर हैं। अच्छे सद आचरण, सदाचरण मतलब ऐसे आचरणों की हमें सीख देती है जहां पर हमें सज्जन व्यक्तियों से क्या मिलता है, और जिससे हमें पुरुषार्थ करने से क्या मिलता है, हमें कैसे व्यक्तियों की संगति करनी चाहिए, ये सारा कुछ हमारा इस पाठ में आपको मिलने वाला है। तो ध्यान से रखें। सबसे पहले हम लोग पाठ के सार को पढ़ेंगे, वो पाठ के परिचय को। लिखा हुआ है, संस्कृत साहित्य में नीति ग्रंथों की अच्छी परंपरा रही है। वास्तविकता ये सत्य है कि संस्कृत ही एक ऐसा साहित्य है जहां पर नीति ग्रंथों की बहुत सारी विशेषताएं हैं। ठीक, तो अच्छी परंपरा रही है। इसमें सारगर्भित और सरल रूप में नैतिक शिक्षाएं दी गई हैं, ठीक है ना। और इसमें सारगर्भित है नैतिक शिक्षाएं। सारगर्भित का मतलब होता है कि इसमें गूढ़ रहस्य होता है, ऐसा रहस्य, ऐसे शब्दों में ऐसी भावनाएं छिपी होती हैं जो व्यक्ति अगर समझे तो वास्तविकता में वो जीवन पर्यंत चलती है। नैतिक का मतलब होता है ऐसी हमें जो नीति के पथ पर ले जाती है, नैतिक परंपराओं, नैतिक शिक्षाएं दी गई हैं। इसका उपयोग कर मनुष्य अपने जीवन को सफल बना सकता है। अगर जीवन में अगर मनुष्य को इनको फॉलो करे ना, इनके पीछे इनका अनुगमन करे, तो निश्चित है कि वह मनुष्य सफल होगा अपने जीवन में। इस प्रकार की मनोहारी और बहुमूल्य सुभाषित इस पाठ में संकलित है। बहुमूल्य का मतलब होता है जिनका कोई मूल्य ही नहीं है। अमूल्य भी है एक शब्द, लेकिन बहुमूल्य का मतलब बहुत ही मूल्यवान है, ये साधारण मिलती नहीं है। ठीक, तो ऐसी मनोहारी और बहुमूल्य सुभाषित इस पाठ में संकलित है, जिसमें सदाचरण की महिमा और प्रियवाणी की आवश्यकता, सदाचरण की महिमा और प्रियवाणी की आवश्यकता, परोपकारी पुरुष का स्वभाव, गुणार्जन की प्रेरणा और मित्रता का स्वरूप और उत्तम पुरुष के साथ से होने वाली शोभा की प्रशंसा और सत्संगति की महिमा आदि विषयों का प्रतिपादन किया गया है। बहुत सारे विषयों का इसमें प्रतिपादन किया गया है और जहां पर सदाचरण की बात करें, परोपकार की बात करें, गुणार्जन की बात करें, यहाँ सारी चीजें बात की गई हैं। चलिए आगे बढ़ता हूं मैं, आप लोग ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी पाठ है। निश्चित तौर पर इससे हमारे कुछ ना कुछ पाठ में प्रश्नों के आंसर आते ही हैं, ध्यान रखिएगा। और पाठ का सार दिया हुआ है, पाठ के सार में यहाँ संस्कृत में दिया है, प्रस्तुतः पाठः नैतिक शिक्षाणाम प्रदायक रूपेण विन्य विन्यस्तो वर्तते। अस्मिन् पाठे विविध ग्रंथेभ्यः नाना नैतिक शिक्षा प्रदानी पदानि संगृहीतानि सन्ति। अत्र सदाचरणस्य महिमा प्रियवाण्याः आवश्यकताः परोपकारिणां स्वभावः गुणार्जनस्य प्रेरणा मित्रतायाः स्वरूपं श्रेष्ठ संगते प्रशंसा च सत्संगते प्रभाव इत्यादीनां विषयाणां निरूपणम् अस्ति। संस्कृत साहित्ये नीति ग्रंथानां समृद्धाः परंपरा दृश्यते। तत्र प्रतिपादित शिक्षाणाम् अनुपालनं कृत्वा वयं स्वजीवन सफलीकर्तुं शक्नुमः। एक बार पूरा रीड कर दिया और एक एक शब्द को हमें रीड करना चाहिए, पढ़ना चाहिए। क्यों? उससे क्या होता है कि जब कोई कठिन शब्द होता है तो हमसे वो पढ़ने बढ़ने लगता है और नहीं पढ़ते बनता है तो उसका हम विच्छेद करके पढ़ते हैं। मतलब विच्छेद का मतलब अलग अलग करके, और जब अलग अलग पढ़ते हैं तो फिर हमें यथार्थ रूप से उसका अर्थ मिलने लगता है। ठीक, प्रस्तुत पाठ मतलब यह पाठ हमारा नैतिक शिक्षा माने नैतिक शिक्षा को प्रदान करने के रूप से है। ठीक, नैतिक शिक्षा को प्रदान करता है और विन्यस्ता वर्तते, इसी में इसका वर्णन किया गया है। अस्मिन पाठे, इस पाठ में विविध ग्रंथेभ्यः नाना नैतिक, अनेक प्रकार के ग्रंथों को और नाना नैतिक शिक्षाएं, अनेक प्रकार की नैतिक शिक्षाएं प्रदान की जाती हैं। समगृहीतानि सन्ति, और इसमें हम ग्रहण कर सकते हैं। अत्र यहाँ सदाचरणस्य, यहाँ पर सदाचरण की महिमा और प्रिय वाणी की विशेषता या आवश्यकता, परोपकारी का स्वभाव और गुण आर्जन की प्रेरणा, गुणार्जन कैसे करना चाहिए उसकी प्रेरणा, मित्रता का स्वरूप, श्रेष्ठ संगति और प्रशंसा, सत और फिर सत्संगति का प्रभाव इत्यादि इत आदि विषयों को निरूपित किया गया है। संस्कृत साहित्य में नीति ग्रंथों की समृद्ध परंपरा देखने को मिलती है। तत्र प्रतिपादित शिक्षाणाम, और इसमें जो प्रतिपादित अर्थवान जो शिक्षा है उसका अनुपालन अगर व्यक्ति करता है तो वयम माने हम सब स्वजीवनस्य, अपने जीवन को सफलीकर्तुम शक्नुमः, अपने जीवन को सफल कर सकते हैं।
ठीक, अब यहां पर आपको समझ में, ये तो अर्थ है बिल्कुल सार जैसा, जैसा हमने अभी पाठ का परिचय देखा था बिल्कुल वैसा ही है। फर्क यहां इतना है कि जब कभी भी पाठ परीक्षा में आता है तब हमको इसकी व्याकरणात्मक टिप्पणी पर चर्चा करनी चाहिए। ठीक, तो नैतिक शिक्षा नाम की बात करूंगा तो यहां पर लगा हुआ है षष्ठी विभक्ति का बहुवचन। ठीक, जैसे हम लोग रामाणाम पढ़ते हैं वैसे ही शिक्षकाणाम पढ़ेंगे। फिर यहां लिखा हुआ है प्रया प्रदायक रूपेण, तो तृतीय विभक्ति का एक वचन रामेण फलेन रूपेण पदेन, वैसे ही यहां बनेगा प्रदायक रूपेण। विन्यस्तः अलग हो जाएगा, विन्यस्तः और वर्तते, विन्यस्तो वर्तते, वर्तते मतलब है अस्मिन पाठे, इस पाठ में, तो सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। विविध ग्रंथेभ्यः लगा हुआ है तो उधर हमारा चतुर्थी और पंचमी विभक्ति में बनता है ग्रंथेभ्यः ग्रंथेभ्यः, रामेभ्यः रामेभ्यः, तो यहां पर विविध ग्रंथेभ्यः। ठीक, और नाना नैतिक, अनेक प्रकार की नैतिक शिक्षा प्रदानी, प्रदानी में देखिए फलम फले फलानी, ठीक, और प्रदानम प्रदाने प्रदानी, ऐसा हमारा बहुवचनांत रूप लग जाएगा। और पूरे पद में भी देखें तो पदम पदे पदानी, पदम पदे पदानी, तो यहां पर भी प्रथमा द्वितीय बहुवचनांत बनता है। सम संग्रहितानि संति, यहां पर भी प्रथमा का बहुवचन और अस्ति स्तः संति रूप लगा हुआ है। यहां पर अत्र अव्यय लगा हुआ है। सदाचरणस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन जैसे बनता है हमारा रामस्य, वैसे ही बनेगा हमारा सदाचरणस्य। रूप आप ध्यान रखिएगा क्योंकि रूपों की सबसे ज्यादा महत्वता है यहाँ पर, रूप धातु रूप हो या क्रिया वो हमारे शब्द रूप हो। ठीक, महिमा प्रिय वाक्य, महिमा में प्रथमा का एक वचन लगा हुआ है प्रिय वाण्या, तो पंचमी और षष्ठी विभक्ति में वाणी के रूप देखिएगा, जैसे बनना बनता है हमारा जननी जनन्याह जनन्याह, वैसे ही बना हुआ है वाण्याह वाण्याह। जननी के नदी के रूप चलते हैं नद्याह नद्याह, षष्ठी और पंचमी एक वचन में बनते हैं, वैसे ही बनेगा प्रिय वाण्याह प्रिय वाण्याह। इकारांत स्त्रीवाची शब्द है। आवश्यकता में प्रथमा का एक वचन है, परोपकारिणाम षष्ठी विभक्ति का बहुवचनांत रूप लगा है। स्वभावा में प्रथमा का एक वचन, गुणार्जनस्य, गुण प्लस अर्जनस्य में यहां दीर्घ संधि हो जाएगी, लेकिन पहले तो इसमें देख लीजिए षष्ठी विभक्ति का एक वचन है। कैसे? क्योंकि जैसे रामस्य बनता है वैसे ही गुणार्जनस्य बना हुआ है, और फिर जब इसमें दीर्घ संधि का हम समावेश करेंगे तो यहां बनेगा गुण प्लस अर्जनस्य, अर्जनस्य। ठीक, तो यहां से आप आ ले लोगे और यहां से आपने आ ले लिया। ये प्रथम पद का अंतिम और द्वितीय पद का प्रथम वर्ण लिया जाता है, आ और आ दोनों मिलेंगे तो बड़ा आ बन जाएगा। क्यों? यहां पर देखिए छोटा आ या बड़ा आ के बाद अगर छोटा आ या बड़ा आ आता है तो बड़ा आ बनता है, ये हमारी दीर्घ संधि कहती है। कौन सी संधि कहती है? दीर्घ संधि। ध्यान रखिएगा, दीर्घ संधि ये हमारी कहती है। फिर यहाँ इत्यादि वो फिर यहाँ प्रेरणा में प्रथमा का एक वचन लगा हुआ है और मित्रताया में भी षष्ठी विभक्ति का हमारा क्या लगा हुआ है, एक वचन रूप लगा हुआ है। ठीक, ध्यान रखोगे। और फिर इसके बाद स्वरूपम में प्रथमा का एक वचन रूप लगा हुआ है।
श्रेष्ठ संगते, श्रेष्ठ संगते में भी हमारा क्या लगा, संगति के रूप चलेंगे। तो आपने देखा होगा जैसे हमारा बनता है हरे हरे, तो यहाँ पर भी षष्ठी और पंचमी विभक्ति लगी हुई है, ठीक। तो श्रेष्ठ संगति से प्रशंसा और चा माने और संगते, फिर यहाँ पर आ गया हमारा षष्ठी और पंचमी में बनता है। प्रभावा में प्रथमा का एक इत्यादि नाम में षष्ठी विभक्ति लगी हुई है, लेकिन यहाँ यण संधि भी है, ध्यान रखें। इति प्लस आदि नाम बराबर इत्यादि नाम, इति प्लस आदि नाम लगा हुआ है और यहाँ ई के स्थान पर या हो जाएगा तो ता आधा हो जाएगा और आदि नाम का आ इसमें पूरा मिल जाएगा और दी नाम यहाँ जुड़ जाएगा, इत्यादि नाम। तो यहाँ कौन सी संधि हो जाएगी हमारी, यण संधि। थोड़ा सा मैं शीघ्रता कर रहा हूं, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक, क्योंकि परीक्षा के लिए बहुत जरूरी है। कंप्लीट चैप्टर का समय अंतराल कम रहेगा और पूरा चैप्टर आपको अच्छे से मिल जाएगा, ध्यान रखें। और वीडियो को आप लोग लाइक करते जाइएगा, ध्यान रखें, और शेयर करते जाना है अपने मित्र बंधुओं को, सबको भी आपको सूचित कर देना है, क्योंकि हमारी नाइन्थ क्लास आप सोच रहे होगे कि होम एग्जाम होते हैं, तो होम एग्जाम से कोई मतलब नहीं है। हमारी तैयारी जैसी अभी होगी वही हम रिजल्ट टेंथ क्लास में दे पाते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक, क्योंकि न्यू हमारी नाइन्थ ही है, जड़ हमारी नाइन्थ क्लास ही है। अगर नाइन्थ क्लास में आपकी पकड़ है तो आप टेंथ क्लास को हंसते हंसते चुटकियों में ले जाओगे, ध्यान रखना इस बात का, ठीक। फिर यहाँ विषय नाम में षष्ठी विभक्ति का बहुवचन रूप लगा हुआ है, षष्ठी विभक्ति का बहुवचन रूप लगा हुआ है। निरूपणम में भी प्रथमा का एक वचन, अस्ति स्ता शांति लट लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप है। संस्कृत साहित्य सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है, ठीक। फिर इसके बाद नीति ग्रंथा नाम में भी षष्ठी विभक्ति का बहुवचनांत रूप लगा हुआ है। समृद्धा प्रथमा का बहुवचन, परंपरा प्रथमा का एक वचन, दृश्यते दृश्यते दृश्यन्ते, ठीक। तो दृश्यते कर्मवाचक की क्रिया लगी हुई है, यहाँ पर दृश्य धातु है और तत्र अव्यय है। प्रातिपदिक प्रातिपदित शिक्षाणाम षष्ठी विभक्ति का बहुवचन, अनुपालनम कृत्वा क्री धातु लगी हुई है और कृत्वा प्रत्यय लग करके कृत्वा बन गया। वयम अहम आवाम वयम, तो अहम एक वचन है, आवाम द्विवचन है और वयम हम सब, तो बहुवचनांत रूप लगा है। स्व माने स्वयं, हम अपना, और जीवन सफली माने जीवन को सफल कर तुम करने के लिए तुमुन प्रत्यय लगा हुआ है, क्री धातु से कर बनेगा और तुमुन प्रत्यय लग करके कर तुम बन जाएगा। शकनुमः, शक धातु है, यहाँ पर शक्नुमः बना हुआ है, ध्यान रखिएगा। आमी आवह आमह, तो कहाँ बनेगा हमारा उत्तम पुरुष का बहुवचनांत रूप है ये। शकनोमि शकनु शक्नुमः शक्नुमः, ध्यान रखें। फिर इसके बाद हम लोग चलेंगे पाठ के सार के बाद आगे बढ़ेंगे और अनुवाद पर देखेंगे। इसका अनुवाद वही रहेगा जो हम लोगों ने अभी देखा है, ठीक। अनुवाद को आप ध्यान से देखिएगा। यह प्रस्तुत पाठ नैतिक शिक्षा से लिया गया है। इस पाठ में विविध ग्रंथों से जानकारियां जुटा करके बहुत सारी नैतिक शिक्षा का बोधक कहानियां ली गई हैं। यहाँ सदाचरण की महिमा, प्रियवाणी की आवश्यकता और परोपकारों का स्वभाव, गुणी लोगों की प्रेरणा, मित्रता का स्वरूप, अच्छी दोस्ती की प्रशंसा तथा सत्संग के प्रभाव इत्यादि विषयों का निरूपण है। संस्कृत साहित्य में नीति ग्रंथों की बहुत परंपरा देखी जाती है।
वहां प्रतिपादित प्रतिपादित शिक्षा का अनुगमन करके जीवन सफल करने के लिए प्रयास करना चाहिए। जीवन को हमें क्या करना चाहिए? प्रयास करने करना सफल बनाने का प्रयास करना चाहिए। अनुवाद को आप लोगों ने देखा, इसके आगे हम लोग आगे बढ़ेंगे। अब पाठ पर हम चलेंगे, पाठ हमारा शुरू होगा यहाँ पर नीति ग्रंथों से, नीति श्लोकों से। ऐसे नीति श्लोक जिन्हें हमने यहाँ पर नाम हमारा दिया गया है पाठ के आधार पर सूक्तिमौक्तिकम्। ऐसी उक्ति मिलेगी जो देखिए सबसे पहले यहाँ मनुस्मृति से ली गई है, ठीक है ना। और मनुस्मृति हम लोग देखते हैं तो मनुस्मृति में बहुत सारी चीजें हम लोगों को अच्छी अच्छी मिल जाती हैं। देखें जरा मनुस्मृति के ग्रंथ के आधार पर यहाँ पर ये अवतरित किया गया है और यहाँ देखो लिखा हुआ है सरलार्थ व्याकरणिक विवेचनम चा, सरल अर्थ के रूप में व्याकरणिक विवेचन को करिए, ऐसा हमें इसका अर्थ मिलेगा। यहाँ श्लोक को पहले आप पढ़ेंगे, वृत्तम यत्नेन संरक्षेत वित्तमेति च याति च, और अक्षीणो वित्ततः क्षीणो और वृत्ततस्तु हतो हतः, वृत्ततः स्तु हतो हतः। ठीक, चलिए अब मैं यहाँ बात करूंगा, आपको थोड़ा सा आप लोग इसको सीखिए, किस किस को याद है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, क्योंकि मैं पूरा पाठ आप लोगों को एक बार पढ़ा चुका हूं, पढ़ा चुका हूं कि नहीं, तो याद करना भी जरूरी है परीक्षा के लिए। आप कहानी सुनते रहेंगे आपको याद हो जाएगा। अब मैं कह रहा हूं कि आप मेरे साथ केवल गायन के माध्यम से मेरी तर्ज को पकड़े रखें और श्लोक अपने आप याद हो जाएगा। बस पाठ करते जाना है, पाठ मतलब पढ़ते जाना है, बस देख देख करके पढ़ना है, ऐसा नहीं आपको क्या कहना, जब तक आपको कंठस्थ ना हो जाए तब तक आपको उसको देख देख कर ही पढ़ना है, क्योंकि जब देख देख करके हम पढ़ते हैं बुक से तो उसमें होने वाली त्रुटियां समझ में आती हैं कि हमसे गलतियां कहाँ हो रही हैं। ठीक, चलिए आगे देखेंगे, इसको थोड़ा आप लोग पाठ करेंगे कि वृत्तम यत्नेन संरक्षित वित्तमेति च याति च अक्षीणो वित्ततः क्षीणो वृत्ततः तो हतो हतः। वृत्तम यत्नेन रक्षेतो वृत्तमेति च याति च अक्षीणो वित्ततः क्षीणो वृत्तस्तु हतो हतः, वृत्तस्तु हतो हतः। देखिए क्या बात उन्होंने कही कि वृत्तम यत्नेन रक्षित। वृत्तम माने यहां चरित्र से बात की गई है, वृत्तम माने चरित्र की बात की गई है, और वित्त का मतलब धन से किया गया। वृत्त का मतलब चरित्र और वित्त का मतलब धन, ध्यान रखें। तो उन्होंने कहा कि वृत्तम यत्नेन रक्षेत, हमें अपनी चरित्र की रक्षा जो करनी चाहिए वो परिश्रम करने पर ही करनी चाहिए, मेहनत करके अपने चरित्र की रक्षा करनी चाहिए। अपना चरित्र एक बार गया फिर कभी नहीं आएगा, ध्यान रखिएगा। फिर क्यों? वित्तम मेति च याति च, वित्तम माने धन तो आता जाता रहता है, वित्तम मेति याति चा, ठीक, धन तो आता जाता रहता है। अक्षीणो वित्ततः क्षीणो, अक्षीणो वित्ततः क्षीणो वृत्ततस्तु हतो हतः। अगर धन चला गया, वित्ततः माने धन, अक्षीण माने आपका क्षीण हो गया, ले गया कोई, तो दोबारा से आप क्या है प्राप्त कर सकते हो। लेकिन वृत्ततस्तु हतो हतः, लेकिन अगर चरित्र एक बार गया तो दोबारा चरित्र लौट करके नहीं आएगा। चरित्र मतलब मान सम्मान, आपकी प्रतिष्ठा, आपका गर, आपकी गरिमा, अगर एक बार चला गया, ठीक है ना, तो वृत्तम यत्नेन रक्षेतो वृत्तमेति च याति च अक्षीणो वित्तता क्षीणो वृत्ततस्तु हतो हतः। हमें अपने चरित्र की रक्षा परिश्रम करके, मेहनत करके करनी चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए, अपने चरित्र पर दाग नहीं लगने चाहिए। चाहे धन हमारा सारा का सारा क्षीण हो जाए, चला जाए, धन तो आता जाता रहता है ना, आज नहीं है तो कल आएगा, कल नहीं है तो परसों आएगा। धन की गति होती है लेकिन चरित्र की गति नहीं होती है। चरित्र एक बार गया तो समझो गया। धन अक्षीणा वित्तता क्षीणा, बोले धन अगर जाएगा तो आप उसको कमा सकते हो, लेकिन क्षीणा वृत्तस्तु हतो हतः, अगर आपका एक बार मान सम्मान प्रतिष्ठा चरित्र चला गया तो हतो हतः मतलब आप मरने के बराबर है, फिर व्यक्ति उठ नहीं सकता। इसीलिए नीति, ये मनुस्मृति के आधार पर हम लोगों को ये सीख दी जा रही है कि जीवन में अपने मान सम्मान से बढ़कर के कुछ नहीं है। अन्वय को देखिएगा, यहां पर व्याकरणात्मक टिप्पणी को देख लें। वृत्तम द्वितीय विभक्ति का एक वचन, यत्नेन में तृतीय विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। रक्षेत रक्षेताम रक्षेयु, यहां विधिलिंग लकार करनी चाहिए, चाहिए के अर्थ में वित्तम एति, वित्तम इति, वित्तम एति गुण संधि हो गई है। और वित्तम माने धन, चा माने और, याति चा आना जाना, अक्षीण प्रथमा का एक वचन, वित्ततः प्रथमा का एक वचन, क्षीण यहां विसर्ग संधि होना होना चाहिए। क्यों? क्योंकि पीछे यहां पर देखिए अंतस्थ व्यंजन लगा है और अंतस्थ व्यंजन हो जाने की वजह से यहां पर अतोरोर प्लुताद आप्लुते सूत्र के माध्यम से यहां पर ओ हो गया, उत्त संधि हो गया है। और वृत्ततः, वृत्ततः तो यहां पर भी विसर्ग के स्थान पर खर विषान योर विसर्जनीय और विसर्जनीय से सह सूत्र से यहां विसर्ग के स्थान पर शाह हो गया है, हतो हता, हन धातु से हतो हता बन जाएगा। ठीक, चलिए यहां पर देखेंगे अन्वय। अन्वय का मतलब क्या होता है, तात्पर्य क्या होता है, मैंने आपको पार्ट वन में भी बताया, फिर मैं आपसे बता रहा हूं कि स्थानांतरण एक ऐसी सुव्यवस्थित व्यवस्था है, जब हमें किसी पद्य का अर्थ निकालना होता है तो हम पद्यों को, शब्दों को उठा करके स्थानांतरित करते हैं। स्थानांतरित करने का मतलब एक यहां से जहां जरूरत होती है वहां उठाते हैं। वृत्तम यत्नेन रक्षेत वित्तम इति एति चा याति चा वित्ततः क्षीणः अक्षीणः भवति वित्ततः क्षीण तु हतो हता।
बात वही है, एक ही बात है, ध्यान रखें, बस अंतर है तो क्रम से, क्रमबद्ध तरीके से रखने का। शब्दार्थों को देखें, हिंदी में हमारे शब्दार्थ रहेंगे, संस्कृत के शब्दों का हमें हिंदी में अनुवाद करना होता है, जिनका अर्थ जिसे हम बोलते हैं। वृत्तम, वृत्तम का मतलब चरित्र और अक्षीणा का मतलब न नष्ट हुआ, ना नष्ट हुआ, और वृत्तता का मतलब होता है चरित्र से, और हतो का मतलब नष्ट हुआ और हता का मतलब मरा हुआ। ठीक, संरक्षित का मतलब रक्षा करनी चाहिए, रक्षा करनी चाहिए। आगे देखेंगे सर, सरलार्थ, सरल अर्थ, बिल्कुल सरल, आपको याद हो जाएगा। चरित्र की यत्न से रक्षा करनी चाहिए। यत्न का मतलब आप और सरल भाषा में सुनेंगे तो इसे प्रयास कहते हैं, परिश्रम कहते हैं, ठीक है ना। प्रयास करने से आप अपने चरित्र की रक्षा कर, करनी चाहिए। धन आता है और जाता है, धन आता रहता है, जाता रहता है। धन से क्षीण और क्षीण क्षीण नहीं, धन से क्षीण क्षीण नहीं होना चाहिए, चरित्र से क्षीण नष्ट हो जाता है। अगर आप धन से क्षीण हो जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आपका धन चला जाए कोई दिक्कत नहीं, आप फिर से कमा लोगे, लेकिन चरित्र से क्षीण हुआ तो आप नष्ट हो जाते हैं, आपका फिर अस्तित्व नहीं रह जाता, ध्यान रखें। फिर इसके बाद अगले हम श्लोक पर चलेंगे। अगले श्लोक को आप ध्यान से देखिएगा, दूसरे नंबर का श्लोक दिया हुआ है, ठीक। दूसरे नंबर का श्लोक क्या दिया हुआ है देखें। श्रूयताम धर्म, श्रूयताम धर्म सर्वस्वं श्रुत्वा च एव अवधार्यताम आत्मनः प्रतिकूलानि परेषां न समाचरेत। प्रतिकूलानि परेषां न समाचरेत, ध्यान रखें। फिर यहां पर आप लोग इसका पाठ करेंगे, एक बार जरूर पढ़ें कि श्रूयताम धर्म सर्वस्वं श्रुत्वा चैव अवधार्यताम आत्मनः प्रतिकूलानि परेषां न समाचरेत, परेषां न समाचरेत। ठीक, श्रूयताम धर्म सर्वस्वम, हमें धर्म की सभी धर्म, जितने भी धर्म हैं, धर्मों को हमें क्या करना चाहिए, श्रूयताम, सुनना चाहिए। श्रुत्वा सुन करके, चा एव अवधार्यताम, उसी के समान ही हमें क्या है, धर्म का आचरण करना चाहिए। आत्मनः प्रतिकूलानि, अगर आपकी आत्मा किसी चीज के प्रति प्रतिकूल है, आप उसको नहीं स्वीकार करते हैं, तो आपको परेशान न समाचरे, दूसरों के साथ वैसा व्यवहार नहीं करना चाहिए। जो आपको अच्छा व्यवहार नहीं लगता है वैसा व्यवहार आपको दूसरों के साथ नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमारे आत्मना प्रतिकूलानि, अगर स्वयं को वह प्रतिकूल लग रहा है, स्वयं को बुरा लग रहा है, तो निश्चित है कि वह दूसरों को भी वह आचरण आपका बुरा लगेगा। इसीलिए हमें ऐसा आचरण दूसरों के साथ नहीं करना चाहिए। श्रूयताम, श्रूयत श्रूयताम श्रूयन, श्रवण।
ठीक है, द्विवचनांत रूप लगा हुआ है। धर्म सर्वस्वम द्विवच द्वितीया और श्रुत्वा में श्रु धातु लगी हुई है, कित्वा प्रत्यय श्रुत्वा बना है। चा एव, चा एव अवधार्यताम, यहां पर बन जाएगा आपकी वृद्धि संधि भी है, चा एव प्लस अवधार्यताम, अवधार्य धार्यताम। यहां पर आ के बाद, आ के बाद ए आ जाने पर आई बनेगा, आई बन जाएगा तो यहां बन जाएगा चई, ठीक, वा बचेगा आपका तो वा यहां आ जाएगा, लेकिन यहां वा में से आ निकालोगे, अवधार्यताम का आ निकालोगे, दोनों यहां दीर्घ करेंगे तो यहां बड़ा आ लग जाएगा। फिर वधार्यताम, वधार्यताम, धार्यताम क्या बनेगा आपका, चैव अवधार्यताम बन जाएगा, ठीक, चैव अवधार्यताम। यहां पर भी द्विवचनांत रूप लगा हुआ है, यहां वृद्धि संधि भी हो गई है, दीर्घ संधि भी हो गई, आकाश वर्ण दीर्घ और वृद्धिरादेश। आत्मनः षष्ठी विभक्ति का रूप लगा है, प्रतिकूलम प्रतिकूले प्रतिकूलानि, प्रथमा विभक्ति प्रतिकूल, प्रथमा विभक्ति का बहुवचनांत। परेशान षष्ठी विभक्ति का रूप लगा हुआ है, बहुवचनांत ना माने नहीं, समाचरेत, यहां विधिलिंग लकार लगा हुआ, सम प्लस आचरेत समाचरेत। अन्वय को देखेंगे, अन्वय में लिखा हुआ है धर्म सर्वस्वम श्रूयताम श्रुत्वा चा एव अवधार्यताम आत्मनः प्रतिकूलानि परेशाम न समाचरेत, परेशाम न समाचरेत। ये विदुर नीति से लिया है। विदुर नीति का मालूम पता है आपको, विदुर नीति कहां पर? विदुर नीति, विदुर जी थे कौन? धृतराष्ट्र को सुना है, कौरव पांडवों का युद्ध सुना होगा, महाभारत की कथा को सुना होगा। तो धृतराष्ट्र जब परेशान हो गए थे, धृतराष्ट्र के जब सौ पुत्रों का हनन हुआ, तो धृतराष्ट्र ने विदुर जी से कहा कि अब शांति नहीं मिल रही, कुछ ऐसा बताओ जिससे मन को शांत शांति मिले। विदुर जी ने वहां पर अपने श्लोक सुनाना चालू किया। विदुर जी ने उपदेश दिया किसको? धृतराष्ट्र को। धृतराष्ट्र कौन थे? कौरवों के पिता, ठीक। तो धृतराष्ट्र को जो उपदेश दिया उसे विदुर नीति का नाम दिया गया। और विदुर जी ने वहां पर धृतराष्ट्र से कहा था कि राजनीति छोड़ दो, वो भी तुम्हारे परिवार के ही हैं, तुम्हारे पुत्र हैं, राजनीति छोड़ दो तो शांति मिल जाएगी। और अगर आपके अंदर राजनीति है तो समझ लेना फिर शांति नहीं है। अन्वय समझ में आया, विदुर नीति समझ में आई। आगे चलूं, चलें। शब्दार्थों को देखिए, श्रूयताम का मतलब होता है सुनो, धर्म सर्वस्व मन धर्म का सार, परेशाम का मतलब दूसरों के, और आत्मनः मतलब अपने, आत्मनः का मतलब अपने, स्वयं की बात की जा रही है।
धर्म का सार सुनो और सुनकर ही धारणा करिए। धर्म का सार सुनो, धर्मों का अनुगमन करो, धर्मों का सार सुनो और उनको सुनकर ही अपनी उसी प्रकार की आपकी धारणा बनाओ कि हमें धर्म के अनुसार चलना है और जो धर्म से चलेगा उसी का हमें क्या करना है, अनुगमन करना है, धर्म के अनुसार हमें चलना है। जो अपने प्रतिकूल हो, जो अपने प्रतिकूल हो मतलब जो हमें अच्छा ना लगे वैसा आचरण दूसरों के साथ नहीं करना चाहिए। और निश्चित है, सही भी है। मान के चलिए आपको कोई चीज बुरी लग रही है और दूसरों को आप दे रहे हो तो कैसे अच्छा स्वीकार होगा? ये ये कभी नहीं करना चाहिए। इसीलिए जो आपको अच्छा नहीं लगता है वैसा आपको व्यवहार दूसरों के साथ नहीं करना चाहिए। इस श्लोक का मतलब यही है। ठीक, चलिए इसके बाद आगे दिया गया है तीसरे नंबर का श्लोक। तीसरे नंबर का श्लोक बहुत ही अच्छा है। कैसा है देखिएगा, चाणक्य नीति। और फिर चाणक्य तो एक ऐसे चाणक्य थे, तो चाणक्य की आपने बात ही सुनी होगी कि चाणक्य नीति मतलब कूटनीति, ठीक है ना। जो भी कहा बिल्कुल एक यथार्थ सत्य कहा। व्यक्ति अगर समझ गया तो बन गया। गली से उठा करके चंद्रगुप्त को अखंड भारत का राजा बना दिया। अब सोचो चाणक्य में क्या दिमाग होगा। ठीक, चलिए, अखंड भारत समझ रहे ना, जिसका कोई खंड ना हो वही है अखंड। एक राजा एक देश, ये प्रथा, ठीक है ना। चलिए अब आगे देखेंगे, यहां तीसरे नंबर का यहां पर श्लोक दिया गया है और इसको आप आराम से पढ़ें पहले तो, ठीक। प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जंतवा और तस्मात् तदेव वक्तव्यम बचने का दरिद्रता, बचने का दरिद्रता। यहां पर देखिए कितनी सुंदर बात कही है कि प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जंतवा तस्मात् तदेव वक्तव्यम बचने का दरिद्रता। प्रिय वाक्य प्रदानेन, प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जंतवा तस्मात् तदेव वक्तव्यम बचने का दरिद्रता, बचने का दरिद्रता। प्रिय वाक्य प्रदानेन, हमें हमेशा प्रदान करना चाहिए क्या? प्रिय वाक्य, अच्छी वाणी, अच्छी वाणी को प्रदान करना चाहिए। सर्वे तुष्यन्ति जंतवा, क्यों? क्योंकि हर प्राणी मीठी वाणी से मोहित हो जाता है, आकर्षित हो जाता है। कहीं पर भी आपको जाइएगा, आप अगर प्रेम से अच्छी वाणी बोलते हैं तो आपके काम होंगे। आपकी वाणी में वो दम होनी चाहिए।
प्रिय वाक, मीठे बोल, प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जंतवा, और तस्मात् तदेव, तस्मात् तदेव वक्तव्यम वचने का दरिद्रता। और फिर हमें क्यों प्रिय वाक्य बोलने में दरिद्रता, क्या कंजूसी, दरिद्रता का मतलब कंजूसी, गरीबी, हमें गरीबी नहीं करनी चाहिए, कंजूसी नहीं करनी चाहिए प्रिय वाक्य बोलने में। प्रिय वाक्य तस्मात् तदेव वक्तव्यम वचने का दरिद्रता। जब प्रिय वाक्य से सब कुछ आकर्षण में है तो हमें ऐसे प्रिय वाक्य बोलते रहने चाहिए, इसमें कोई कंजूसी नहीं करनी चाहिए। इसीलिए तो कहा कि प्रिय वाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति जन्तवा तस्मात् तदेव वक्तव्यम वचने का दरिद्रता, वचने का दरिद्रता। समझ में आया? अब यहां पर आप देखेंगे इसकी व्याकरणात्मक टिप्पणी, कितनी सुंदर बात कही है, एक एक शब्द में छिपा हुआ है, ध्यान से देखें। देखें, प्रिय वाक्य प्रदानेन, तृतीया विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ है। क्या लगा है? तृतीया विभक्ति का प्रदानेन, जैसे बनता है हमारा फलम फलम फलेन, फलेन बनता है, वैसे ही बनेगा प्रदानम प्रदानम प्रदानेन। ठीक, तो तृतीया विभक्ति प्रदान से, प्रदान करने के द्वारा, सर्वे बहुवचनांत रूप, सभी से, सर, सर्वः सर्वौ सर्वे प्रथमा का, प्रथमा का बहुवचन, तुष्यन्ति तुष्यति तुष्यतः तुष्यन्ति, तुष्यन्ति का मतलब होता है आकर्षित होना, मनो लोभित हो जाना, आकर्षित हो जाना, तो बहुवचनांत रूप लगा हुआ है, लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन करो। और जंतु रूप लगा हुआ है कहां का, जंतु कहां का रूप लगा हुआ है, ध्यान से देखें, आपने देखे होंगे साधु के रूप, वैसे ही बनेगा आपका जंतु जंतु जंतवा, जैसे बनता है साधु साधु साधवा, साधु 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 साधवा बन जाएगा। समझ में आ गया। फिर इसके बाद तस्मात, अब तस्मात में आप देखें, तस्मात में आपका क्या बन जाएगा, तस्मात में बनेगा सह तम तेन तस्मै तस्मात् तस्य तस्मिन, सह तम तेन तस्मै तस्मात् तस्य तस्मिन। तो यहां पर आपका तस्मात् पंचमी विभक्ति लगी हुई है। क्या लगी है? पंचमी विभक्ति का एक वचन, तत् प्लस एव तदेव, व्यंजनांत पद है, व्यंजन संधि यहां पर लग गई है, लेकिन व्यंजन भी कौन सी? झलाम जस झसी, जस्त संधि। वक्तव्यम, वच धातु लगी हुई है, तव्यत प्रत्यय लगा हुआ है, वक्तव्यम बन गया। वचने सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप लगा हुआ, सप्तमी विभक्ति का एक वचन रूप का दरिद्रता, प्रथमा का एक वचन। आगे देखें अन्वय को, अन्वय में लिखा है सर्वे जंतवः प्रिय वाक्य प्रदानेन तुष्यन्ति तस्मात् तत् एव वक्तव्यम वचने दरिद्रता का।
वचने दरिद्रता क्यों, वचन में कंजूसी क्यों। चलिए शब्दार्थों के, तुष्यंती का मतलब संतुष्ट हो जाना, आकर्षित हो जाना। वक्तव्यम का मतलब बोलना चाहिए, तब्यत प्रत्यय लगा हुआ है, ठीक, बोलना चाहिए। सरल वाक्य, प्रिय वाक्य बोलने से सभी जीव प्रसन्न होते हैं, संतुष्ट होते हैं, आकर्षित होते हैं। प्रिय वाक्य बोलने से सभी जीव प्रसन्न होते हैं, इसलिए वह ही प्रिय बोलना चाहिए, इसलिए वह हमें प्रिय ही बोलना चाहिए। प्रिय बोलने में क्या कंजूसी या क्या दरिद्रता है, हमें बिल्कुल भी उसमें कमी नहीं करनी चाहिए। बोलते रहो, प्रिय वाक्य बोलो। अगर कोई आपकी बात स्वीकार नहीं करता है तो एक बार नहीं मानेगा, दो बार नहीं मानेगा, तीसरी बार मानेगा, लेकिन ना, कठोर मत बोलो, प्रिय वाक्य प्रदान है। चलिए आगे चलेंगे। इसके बाद हमारा अगला श्लोक होगा चौथे नंबर का, और जिसमें लिखा हुआ है सुभाषित रत्न भांडागारम। मतलब ऐसे भंडार से उठाया है जहां पर सुभाषित मीठे मीठे श्लोक रखे हुए थे, तो वहां से एक और उठा लिया, सुभाषित रत्न भांडागारम। ठीक, भांडागारम का मतलब भंडार गृह, ठीक, और सुभाषित रत्न, सुभाषित, सु माने सुंदर, भाषित माने सुंदर सुंदर वाणी के द्वारा उक्त ऐसे सुभाषित रत्न जो कहा गया है, जो जीवन के लिए मूलभूत है। ठीक, यहां पर उन्होंने क्या कहा, देखिए चौथे नंबर के श्लोक में कि पिबंती नद्या स्वमेव नाभ्या नाम्भा स्वम न खादंती फलानि वृक्षा नादंती शस्य खलु वारिवाह परोपकाराय शताम विभूतयः, परोपकाराय शताम विभूतयः। देखें जरा कितनी सुंदर बात कही है। ठीक, चलिए कि पिबंती नद्या स्वयमेव नाम्भा स्वयं न खादन्ति फलानि वृक्षा नदन्ति शस्यं खलु वारिवाह परोपकाराय सतां विभूतयः, परोपकाराय सतां विभूतयः। पिबन्ति नद्या पिबन्ति नद्या स्वयमेव नाम्भा स्वयं न खादन्ति फलानि वृक्षाः नादन्ति सस्यं खलु वारिवाह परोपकाराय सतां विभूतयः, परोपकाराय सतां विभूतयः।
सज्जनों की संपत्ति तो परोपकार के लिए होती है। अंतिम श्लोक से बात कर रहा हूं, अंतिम पंक्ति से मैं बात कर रहा हूं कि परोपकारा ये सताम विभूतया, परोपकारा ये सताम विभूतया। सज्जनों की संपत्ति, सज्जनों का तो जन्म ही परोपकार के लिए होता है। फिर क्या कहा कि पिबंती नद्या स्वयमेव नाम्भा, नदियां अपने जल को स्वयं नहीं पीती, नदियां अपने जल को स्वयं नहीं पीती और स्वयं ना खादंती फलानि वृक्षा, और वृक्ष अपने फलों को स्वयं नहीं भक्षण करते हैं, स्वयं नहीं खाते हैं। और ना दंती शस्य खलु वारिवाह, वारिवाह मेघ बादल जो जल वर्षा करते हैं, वृष्टि करते हैं, वह अपने जल का स्वयं सेवन नहीं करते, फसलों को वो स्वयं नहीं खाते हैं, वो तो किसानों के लिए, हम के लिए, हम आपके लिए जल वृष्टि करते हैं। जैसे बोले परोपकाराय शताम विभूतिया, और परोपकारों की, परोपकार कर के लिए ही सज्जनों की संपत्ति होती है। तो ये परोपकार, ये सज्जन है, वारिवाहा वृक्षाः और नद्याः, ये कौन है? सताम सज्जन। ये चारों कौन है? सज्जन व्यक्ति है, सज्जन है और महान है, जो अपना स्वार्थ नहीं देखते, दूसरों के लिए ही कार्य करते हैं, दूसरों के लिए ही जीते हैं। चलिए आगे देखें, आगे इन्होंने क्या कहा है कि पिबंती में देखें, पिबंती में कौन सा हमारा रूप लगा है? पिब धातु, ठीक है ना। आप देखेंगे कि पा धातु मूल है इसकी, पा से बनता है पिब, पा से बनेगा पिब और पिब से बनेगा रूप। तो पिबती, पिबतः, पिबंती, पिबंती, नद्याः, नद्याः रूप प्रथमा का बहुवचन, लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप लगा हुआ है पिबंती, और नद्याः लगा हुआ है प्रथमा विभक्ति का बहुवचनांत रूप नदी, नद्यौ, नद्याः बन जाएगा। फिर स्वयं एव, स्वयं एव, स्वयमेव, स्वयं नहीं, ना अंभा, ना माने नहीं, अंभा माने जल को, स्वयं नहीं जल को क्या करते हैं? पीते हैं। स्वयं ना खादंती, स्वयं नहीं खाते, खातति खादतः खादंती, यहां बनेगा खादति, खादतः खादंती, बन जाएगा। ये भी बहुवचनांत रूप लगा हुआ है। फलानी माने फलों को, फलम फले फलानी, फलम फले फलानी, द्वितीय विभक्ति का बहुवचनांत रूप, रूप होगा। प्रथमा में भी बनता है लेकिन अर्थ के आधार पर द्वितीय का बहुवचनांत होगा। स्वयं नहीं खाते हैं फलों को, को आ रहा है इसलिए द्वितीय का बहुवचन। वृक्षा प्रथमा का बहुवचनांत, वृक्षा प्रथमा का बहुवचन रूप लगा है, वृक्षा वृक्षौ, वृक्षा रामा रामौ रामाः, ठीक, तो बनेगा हमारा प्रथमा का। अब यहां वृक्ष स्वयं अपने फलों को नहीं खाते। नादंती, नद धातु, नदंती बरसना, ठीक। सस्यम खादंती सस्यम खलु वारिवाहा, नदंती सस्यम खलु, सस्य माने यहां कृषि का भी अर्थ आ जाएगा और निश्चय, खलु माने निश्चय भी आ जाएगा, वारिवाहा माने हमारे मेघ बादल इंद्र, ठीक। तो ये स्वयं फसल को नहीं खाते, दूसरों के परोपकाराय, परोपकार के लिए चतुर्थी विभक्ति। यहां प्रथमा का बहुवचनांत रूप लगा हुआ है, यहां प्रथमा का बहुवचन, प्रथम पुरुष लट लकार का बहुवचन, और परोपकाराय में चतुर्थी का एक वचन लगा हुआ है, सताम में द्वितीय विभक्ति। सज्जनों विभूतया होती है। आगे बात, आ, बात समझ में आ रही ना आपको? जल्दी से आप लोग बढ़िया से लाइक करते जाओ, मजा आ रहा हो तो लाइक करते जाइएगा। और हाँ, जो भी आपके मित्र यार सगे संबंधी भाई बंधु हैं, सबको आपको जल्दी से बता देना है कि अब परीक्षा के समय रिवीजन का समय आ गया, ठीक, तो पढ़ना बहुत जरूरी है। चलिए अन्वय को देखें। अन्वय में क्या लिखा? नद्याः स्वयं एव अम्बः न पिबन्ति, वृक्षाः स्वयं फलानि न खादन्ति, वारिवाह खलु सस्यम न अदन्ति, और शताम विभूतयः परोपकाराय एव भवन्ति। चलिए अब यहां पर आपको देखो समझ में आ रहा होगा कि ये अदंती आ गया, यहां अदंती तो कहीं है ही नहीं है भैया। आ रहा है कुछ समझ में? हाँ आ रहा होगा, लेकिन चलो मैं बता दूं, नादंती पढ़ा ना मैंने, नादंती बस यही है अदंती। न माने नहीं, अदंती अधभक्षणे धातु है, अध काय के अर्थ में है? भक्षण के अर्थ में, इसलिए यहां दीर्घ संधि होकर के नादंती बन गया, बड़ा आ बन गया, ना हो गया, नादंती, ठीक। अधभक्षणे धातु है, भक्षण करने के अर्थ में, स्वयं नहीं भक्षण करते हैं मेघ फसलों का, ठीक, समझ में आ गया, इसीलिए यहां अदंती आ गया। आगे बढ़ूं, चलिए आगे देखें, शब्दार्थों को देखेंगे। शब्दार्थों को देख लीजिए, लिखा हुआ है आपका अंभा माने जल, सस्यम माने फसल, वारिवाहा का मतलब मेघ, शताम का मतलब सज्जनों की, और विभूतया का मतलब संपत्तियां, खादंती माने खाते हैं।
शब्दार्थों का बड़ा महत्व है भैया, आप ये ना सोचना कि केवल श्लोक बस हमारे काम के हैं, शब्दार्थ ही हमें अर्थ देते हैं, इसीलिए शब्दार्थों को तो सबसे पहले आपकी बुक में भी होंगे भैया, ध्यान से देखना, ठीक। सरलार्थ देखिएगा, सरल अर्थ को, नदियां खुद ही जल नहीं पीती, वृक्ष स्वयं फल नहीं खाते, निश्चय ही बादल मेघ फसल नहीं खाते हैं। सज्जनों की संपत्तियां परोपकार के लिए होती हैं। सज्जनों की संपत्तियां काय के लिए होती हैं? परोपकार के लिए होती हैं। चलो भैया आगे देखें, अगला हमारा श्लोक क्या है। अगले श्लोक को देखें, पांचवें नंबर का है मृच्छकटिकम का है। मृच्छकटिकम, मृच्छकटिकम मतलब मिट्टी की गाड़ी, मृच्छकटिकम, ठीक। चलिए, मिट्टी की गाड़ी है और मृच्छकटिकम का अर्थ होता है मिट्टी की गाड़ी। यहां पर देखें, गुणेष्वेव ही कर्तव्य प्रयत्नः पुरुषैः सदा, गुणयुक्तो दरिद्रोपि न ऐश्वर्य गुणैः समाः, न न ईश्वरैः अगुणैः समाः। समझे ना, बहुत आराम से पढ़ना, बहुत सुंदर बात की गई है यहां पर। गुणेषु एव ही कर्तव्य, गुणेष्व एव ही कर्तव्य प्रयत्नः पुरुषैः सदा, और गुणयुक्तः दरिद्रोपि नेश्वरैर्गुणैः समाः। चलिए मैं अभी आपको बिल्कुल एक एक चीज बता रहा हूं तो समझ में आ जाएगा। गुणेष्वेव ही कर्तव्य प्रयत्न पुरुषैः सदा, गुणयुक्ता दरिद्रोपि नैश्वरैः गुणैः समः। नहीं आए कुछ पकड़ पाए? चलिए मैं बताऊं। गुणेष्वेव ही कर्तव्य प्रयत्न पुरुषैः सदा, गुणयुक्तः दरिद्रोपि नैश्वरैः गुणैः समः। मतलब उन्होंने ये कह दिया कि गुणेषु मन गुणों में ही, गुणों में ही या गुणों पर ही, ठीक, गुणों में ही कर्तव्य छिपा हुआ है। अगर आप गुणवान हैं, आपका ये कर्तव्य है, आप अच्छे कर्म करेंगे, गुणवान हैं, प्रयत्न पुरुष ही सदा, गुण प्राप्त करने के लिए पुरुषों के द्वारा हमेशा प्रयत्न करना चाहिए। गुणों को प्राप्त करने के लिए पुरुषों को हमेशा प्रयत्न करते रहना चाहिए कि अच्छे गुण कहां से मिलते हैं। क्यों? क्योंकि गुण युक्ता दरिद्रोपि, अगर आपके पास गुण है, आपका आचरण सही है, आपके पास योग्यता है, आप भले ही दरिद्र हो, गरीब हो तो भी सही है। क्योंकि गुण युक्त दरिद्रोपि, दरिद्र भी न ऐश्वर्य अवगुणई समा।
समझ रहे ना? अगर आपके पास गुण है और आप दरिद्र हैं तो ईश्वर के समान है, लेकिन आ उन्होंने क्या, अगुणई ही समा, और जिसके पास अवगुण है, जिसके पास गुण नहीं है, गुण नहीं है तो कितना भी उसके पास धन हो जाए वो क्या है, अगुण, गुणवान युक्त ही नष्ट, नष्टवान माना जाता। समझे ना? वो ईश्वर के कौन, जिसके पास गुण होता है वो ईश्वर के समान होता है, और जो अगुण, अगुणवान होता है, जिसके पास गुण नहीं होता है, फिर वो तो क्या है, खूब धन दौलत है, कोई मतलब नहीं। लेकिन अगर गुणवान व्यक्ति है, नहीं है धन, तो भी वो क्या है, संपन्न है। उससे बड़ा अमीर कोई नहीं है, उससे बड़ा वैभवशाली कोई नहीं है, उससे ज्यादा यश प्राप्त करने वाला व्यक्ति कोई नहीं है जिसके पास गुण है। लेकिन जिसके पास गुण नहीं है, खूब सारा धन है, कोई मतलब नहीं। चलिए आगे देखें, गुणेष्वेव, तो यहां पर आपकी यण संधि हो गई है, गुणेशु प्लस एव। यहां पर देखें गुणेश प्लस उ प्लस एव, यहां पर उ को निकाला है मैंने, सु में से उ को निकाल दिया और उ के स्थान पर आपका यण संधि हो जाएगी। क्या हो जाएगी? यण संधि। उ के स्थान पर वा हो जाएगा और एव आपका ज्यों का त्यों रहेगा। अब आप इसको लिखोगे जब तो ये बनेगा गुणे आधा शा और वा, वा आधा रहेगा लेकिन एक ही मात्रा इस पर लग जाएगी तो ये पूरा हो जाएगा। गुणे स्वेव बन गया ना, ही कर्तव्य, क्री धातु से तब्यत प्रत्यय लग करके यहाँ कर्तव्य बन जाएगा। प्रयत्न में प्रथमा का एक प्रथमा विभक्ति का एक वचन रूप लगा है, प्राउपसर्ग है, यत्न धातु से प्रयत्न बनता है। पुरुष ही तृतीय विभक्ति का बहुवचनांत रूप लगा। कैसे? जैसे बनता है आपका रामई ही, वैसे ही बनेगा आपका पुरुष ही। सदा माने हमेशा, सदा आपका अव्यय है, सदा क्या है? अव्यय दिया हुआ है। और गुण युक्ता में प्रथमा का एक वचन रूप लगा, प्रथमा विभक्ति का एक वचन रूप लगा है गुण युक्ता। समझ रहे? यहां पर पीछे दा है, इसी वजह से यहां ओ हो गया है, विसर्ग के स्थान पर उत्त संधि हो गया। ठीक, दरिद्र प्लस अपि बराबर दरिद्रोपि, तो यहां पर भी आपकी क्या है? विसर्ग संधि, अपि विसर्ग संधि हो जाएगी, विसर्ग के स्थान पर ओ हो जाएगा, दरिद्रो, दरिद्रो ये बन जाएगा, विसर्ग के स्थान पर ओ, लेकिन पीछे आने वाले आकार को अवग्रह के रूप में परिवर्तित कर दिया जाएगा। जल तुम्बिका न्यायन रेफस वो ए, चंपक पुष्पक न्यायन खंडाकारो न विधीयते। यहां पर देखें ना अलग हो जाएगा, ईश्वर, ईश्वरई ही, ईश्वरई ही प्लस अगुणई, ऐसा बनेगा यहां अगुणई। ठीक, तो यहां पर आ के बाद ई आने पर ए गुण हो जाएगा। ई आ रहा है ना, ना में आ है और यहां पर ई है, तो आ के बाद ई आने पर ए बनता है, तो यहां ना में आपका ए की मात्रा लग जाएगी और स्वरई ही यहां पर बचा हुआ है, बचा है तो यहां ए की मात्रा लगेगी तो ये क्या बन जाएगा, ने। अब क्या बचा हुआ है, ने स्वरई बन जाएगा, ये आ गया ने स्वरई। फिर यहां विसर्ग के स्थान पर हो जाएगा रा, लेकिन रा का आगम रहेगा आधा और आ मिलेगा इससे पूरा और गुणई ही इसमें जुड़ जाएगा। तो यहां विसर्ग संधि भी है और गुण संधि भी है, ध्यान रखना। मैं आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं ले रहा हूं क्योंकि मैंने उसमें पार्ट वन में आपको बहुत अच्छे से पार्ट टू में से बताया है, तो आप ध्यान से उसमें देख लीजिएगा। ठीक, मैं यहाँ केवल आपका कंप्लीट चैप्टर रिवीजन पूरा कंप्लीट करवा रहा हूं जिससे परीक्षा में आपका समय बच जाए। ठीक, तृतीया का बहुवचनांत रूप लगा है शमः, माने समान होता है। यहां पर अन्वय देखिए, अन्वय अन्वय को यहां दिया हुआ है पुरुषैः ही सदा गुणेषु एव ही प्रयत्नः कर्तव्या गुणयुक्ताः दरिद्रापि अगुणैः ईश्वरैः समः न भवति। अगुणवान व्यक्ति कभी ईश्वर नहीं बन सकता है, चाहे जितना भी आपके उसके पास धन दौलत क्यों ना हो। शब्दार्थ देखिएगा, गुणेष्वेव, गुणेष्वेव का मतलब गुणों में ही, गुणयुक्ताः माने गुणवान, शमः माने समान और अगुणई का मतलब गुण रहितों से, गुण रहितों से से क्योंकि तृतीया का बहुवचनांत रूप लगा हुआ है, ध्यान रखें। आगे देखेंगे सरलार्थ, यहां पर सरल अर्थ दिया गया है, निश्चय ही मनुष्यों को सदा गुणों में ही प्रयत्न करना चाहिए। मनुष्यों को हमेशा गुण को प्राप्त करने की प्रयास करते रहना चाहिए कि गुण कहां से आते हैं, गुण कहां से लाना चाहिए। निश्चय ही मनुष्यों को सदा गुणों में ही प्रयत्न करना चाहिए। गुणयुक्त दरिद्र भी गुणों से हीन, गुणयुक्त दरिद्र भी गुणों से हीन अमीर व्यक्ति के बराबर नहीं होता। आपके पास गुणयुक्त हैं, आप गुणयुक्त हैं, गुणवान हैं, अगर अमीर व्यक्ति है जिसके पास गुण नहीं है तो आपकी उसकी बराबरी कभी नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि गुणवान गरीब भी निर्गुण अमीर से अधिक श्रेष्ठ होता है। क्योंकि गुणवान गरीब व्यक्ति भी निर्गुण, जिसके पास गुण नहीं है, ऐसे अमीर व्यक्ति से अधिक श्रेष्ठ माना गया है। किसमें कहा है? मृच्छकटिकम में। आगे हमारा अगला श्लोक रहेगा सूक्तिमौक्तिकम् में। ध्यान रखें अगला श्लोक क्या है, नीति शतक से लिया गया है, भर्तृहरि के द्वारा लिखी हुई नीति शतक के द्वारा ये हमारा श्लोक यहाँ दिया गया है और वहां से उठा करके हम लोगों को सूक्तिमौक्तिकम् के रूप में यहाँ दिया गया। इसमें उन्होंने क्या कहा, बहुत सुंदर बात कही है, ध्यान से देखना कितनी सुंदर बात कही है।
आरंभ गुर्वी क्षयणी क्रमेण लघ्वी पुरा वृद्धिमती च पश्चात। दिनस्य पूर्वार्ध परार्ध भिन्ना छाएव मैत्री खल सज्जना नाम। छाएव मैत्री खल सज्जना नाम। ध्यान रखना इस बात का। चलें पाठ करें, आपको याद भी है और किस किस को ये श्लोक याद है जल्दी से मुझे बताएं कमेंट सेक्शन में लिख करके। लाइक करते जाइएगा और मुझे जल्दी से बताएं कि किस किस को ये श्लोक याद हो गए। ठीक, चलिए आगे देखें। आरंभ गुर्वी क्षणी क्रमेण लघ्वी पुरा वृद्धिमती च पश्चात्। दिनस्य पूर्वार्ध परार्ध भिन्ना छायेव मैत्री खल सज्जनानां। छायेव मैत्री खल सज्जनानां। आरंभ गुर्वी क्षणी क्रमेण लघ्वी पुरा वृद्धिमती च पश्चात्। दिनस्य पूर्वार्ध परार्ध भिन्ना छायेव मैत्री खलु सज्जनानां। छायेव मैत्री खलु सज्जनानां। देखें जरा क्या उन्होंने बात की है कि आरंभ गुरुवी क्षणी क्रमेण, आरंभ में बहुत मजबूत होती है, गुरुवी माने भारी होती है, वजनदार होती है, ठोस होती है आरंभ में, प्रारंभ में, शुरुआत में। किसकी? बोली क्षणी क्रमेण, लेकिन बाद में घटती जाती है। बोले क्या? बोले लघ्वी पुरः वृद्धिमती च पश्चात, लेकिन जो पहले छोटी होती है बाद में बढ़ती है, पश्चात माने बाद में और वृद्धिमती माने बढ़ती है। बोले क्या? बोले दिनस्य पूर्वार्ध परार्ध भिन्ना, दिन के पूर्व की और परार्ध माने दिन के बाद की। क्या? बोले छाया मैत्री खल सज्जना नाम, खलु माने दुष्ट और सज्जन माने सज्जन व्यक्तियों की मित्रता होती है। ये सब क्या है? सज्जन व्यक्ति और खलु के सब विशेषताएं, विशेषण है। क्या है? विशेषण दिए हुए। जैसे आरंभ गुरुवी क्षयणी क्रमेण, ये किसका है? ये दुष्ट खल, खल व्यक्ति की विशेषता है। फिर सज्जन की विशेषता लघ्वी पुरा वृद्धिमती, ये विशेषण है। विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। लघ्वी पुरा वृद्धिमता, वृद्धिमती च पश्चात, ये किसका है? सज्जन की विशेषता है। फिर उन्होंने कहा दिनस्य पूर्वार्ध, दिन के पूर्वार्ध में दुष्ट की है और परार्ध भिन्ना, ये सज्जन की है। छाया एवं मैत्री। समझ में आ गया? चलिए अब आगे मैं आपको बताता हूं यहां पर क्या कहा उन्होंने। जिस प्रकार से मान के चलिए ये आपके सूर्यदेव है, कौन है ये? सूर्यदेव है।
समझ में आ गया? सूर्य की जब रोशनी आती है तो जब आप प्रातःकाल जब उदय होता है सूर्य, क्या होता है? ये उदय हो रहा है, ठीक, सूर्य उदय हो रहा है तो आपकी जब आप यहाँ खड़े होते हैं, ठीक, यहाँ से खड़े हुए हैं तो आपकी जो छाया जाएगी वो बहुत लंबी जाएगी। जब आप देखोगे तो बहुत लंबे, कभी छत पर खड़े होकर के देखना आप, जैसे ही सुबह सुबह से सूर्योदय होता है ना, ठीक, तो आप देखना खड़े हो जाना, आपकी जो छाया होगी बहुत लंबी जाएगी। लेकिन जैसे जैसे सूर्य आएगा ऊपर आपका, तो आपकी छाया धीरे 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 कम हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो ये ये छाया कैसी होती है? मतलब जब आप कहीं जाते हैं, आप कहीं हॉस्टल में रहते हैं, आप कहीं आपका दोस्त बनता है, तो जो दुष्ट व्यक्ति होता है, दुष्ट व्यक्ति मतलब जिनकी आदतें खराब होती हैं, जिनमें अवगुण पाए जाते हैं, वो आपकी दोस्ती बहुत जल्दी कर लेगा, बहुत जल्दी आपसे दोस्ती कर लेगा, ठीक, और दोस्ती कर लेगा और आपको लगेगा कि ये मेरा सबसे अच्छा दोस्त है, सबसे अच्छा दोस्त है। लेकिन जब आप कभी आपको इसकी जरूरत पड़ेगी तो ये आपको छोड़ करके भाग जाएगा, छोड़ करके भाग जाएगा। ये दुष्ट व्यक्ति है। क्यों? यहां देखो, पहले तो आपको लग रहा है कि बहुत दूर, मतलब बहुत लंबी है इसकी दोस्ती, बहुत गहरी है, लेकिन धीरे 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 उसने छोड़ दिया ना आपको, पूरी छाया आपकी यहां से समाप्त हो गई, छोड़ दिया। फिर जब यहां से सूर्य अब यहां से चलता है, यहां से चलता है, ठीक, तो यहां से जब चलेंगे तो आपकी जो यहां से जो ये बन रही है, अब क्या ये छाया बनेगी, तो पहले इतनी सी बनेगी, फिर जैसे यहां आएगा सूर्य तो आपकी छाया ऐसी जाएगी, फिर यहाँ आएगा सूर्य, जब अस्त होने को आएगा सूर्य तो आपकी छाया बहुत दूर तक जाएगी, लास्ट में जाएगी। तो अब यहाँ से जो ये आ रहा है ये आपका सज्जन व्यक्ति है, अच्छा मित्र है। क्यों? क्योंकि ये पहले आपको थोड़ी सी छाया देगा, आपको लगेगा कि ये दोस्ती नहीं करना जानता है, आपको लगेगा कि अरे ये क्या है, दूर दूर रहता है, ठीक, लेकिन वास्तविकता में सच्चा हितैषी वही है। फिर फिर धीरे धीरे उसको आपको समझ में आएगा, जब उसकी थोड़ी सी छाया बढ़ेगी तो आपको समझ में आया, नहीं यार ये तो बहुत अच्छा दोस्त है यार, बहुत अच्छा मित्र है। फिर जब और थोड़ी सी, बहुत अच्छा मित्र है, बहुत अच्छा, और आ लास्ट में जब कभी आपके घर पे काम पड़ता है, कहीं जाने की ज़रूरत पड़े, बहुत विषम परिस्थिति में जब आपको वो आपका साथ देता है, तो आपको लगता है नहीं यार वास्तविकता में यही मेरा सच्चा मित्र था। तो ये होते हैं सज्जन व्यक्ति जो पहले दिखावा नहीं करते, बाद में आपका प्रमाण देते हैं। और जो खलु व्यक्ति, दुष्ट व्यक्ति होते हैं, वो पहले हाय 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 पहले दिखावा करते हैं, बाद में रफू चक्कर छोड़ करके चल देते हैं। इसीलिए यहां पर उन्होंने कहा है, क्या कहा है, ध्यान से देखें कि आरंभ गुरु भी, प्रारंभ में पहले उनकी बहुत बड़ी लगती है क्षीणी क्रम, लेकिन फिर धीरे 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 कम होती है, लघ भी पूरा वृद्धि मति च पश्चात, और जो पहले छोटी होती है लेकिन बाद में बढ़ती है, बढ़ती है। ऐसी दिन की पूर्वार्ध माने दिन की पहले की छाया और परार्ध भिन्ना माने बाद की छाया, छाया एव ही, ऐसी छाया ही मित्रता दुष्ट और सज्जन व्यक्ति की होती है। समझ में आ गया? चल अब आगे देखें, आरंभ गुरुभी में प्रथमा का एक वचन, क्षणी क्षणी में प्रथमा का एक वचन, क्रमेण में तृतीय विभक्ति का एक वचन रूप लगा। क्रमेण में तृतीय का एक वचन और लघु माने छोटा, लघु प्लस ई लगा हुआ है तो लघु बन गया है लघु प्लस ई। ध्यान रखना यहां पर लघु प्लस ई, यहां गुण संधि, लघु, लघु माने छोटा और पूरा माने पहले, वृद्धिमती माने बढ़ना और चा पश्चात, पश्चात बाद के लिए आया हुआ है। दिनस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन रूप लगा, दिनस्य में षष्ठी विभक्ति का एक वचन, पूर्वार्ध, पूर्व प्लस अर्ध, पूर्वार्ध, पूर्व का आधा भाग बारह बजे तक, तो यहां पर दीर्घ संधि हो गई है। परार्ध माने बाद का और अर्ध माने बाद की आधे की, ठीक, तो यहां पर भी दीर्घ संधि है। भिन्ना माने भिन्न, छाया एव बराबर छाएव, छाया प्लस एव बराबर छाएव, तो गुण संधि हो जाएगी। यहां पर छाया प्लस एव बराबर छाएव बन जाएगी गुण संधि। मैत्री खल सज्जना नाम षष्ठी विभक्ति, खलु और दुष्ट, खल माने दुष्ट व्यक्ति, ठीक, और सज्जना नाम में षष्ठी विभक्ति लगी हुई है। ध्यान से देखें, षष्ठी विभक्ति का एक बहुवचनांत रूप लगा हुआ है, जैसे रामा नाम, कमला नाम, पुस्तका नाम, वैसे ही सज्जना नाम। समझ में आ गया कहां से लिया गया है? नीति शतक। एक बात ध्यान रखना है, प्रश्नों में पूछा जाता है कि ये श्लोक कहाँ से लिया गया है, वो श्लोक कहाँ से लिया गया है, तो आपको ध्यान रखना है, ठीक। अन्वय को देखिएगा, अन्वय में क्या कहा गया है, आरंभ गुरुभी भवति क्रमेण क्षयणी भवति। आरंभो गुर्वी क्षयणी, आरंभ गुर्वी भवति क्रमेण क्षयणी भवति, पुरः लघ्वी भवति पश्चात च वृद्धिमति भवति। दिनस्य पूर्वार्ध परार्ध छाया एव खल सज्जना नाम मैत्री भिन्नः भवति। भिन्नः भवति, भिन्न होती है, ठीक, किससे? सज्जनों से भिन्न होती है। और लास्ट में ये भवती भवती जो जोड़ दिया है, सबका सेंटेंस अलग अलग बनाया है। आरंभ गुरुवी बोले प्रारंभ में होती है, क्रमेण क्षीणी धीरे धीरे कम होती है, पुरा लघवी पहले पहले छोटी होती है, पश्चात माने बाद में बड़े बड़ी होती है। दिनस्य पूर्वार्ध छाया एवं युक्सल खज्जना नाम मैत्री भिन्ना भवती। तो ध्यान रखोगे ना, तो भवती माने भू धातु है, होने के अर्थ में, इसलिए भवती यहां पर आया होती, ठीक है ना, हो गया। चलिए आगे देखें शब्दार्थों को। शब्दार्थ देख लीजिए, शब्दार्थ में हम लोग कहां से देखेंगे, इसमें लिखा हुआ है आरंभ गुर्भी, मतलब आरंभ में लंबी होती है, क्षीणी का मतलब क्षीण होने वाली, और वृद्धिमती का मतलब बढ़ने वाली, और लघवी का मतलब छोटी, मैत्री का मतलब मित्रता, खल मतलब दुष्ट। खल का मतलब क्या बताया, दुष्ट से यहां पर बता दिया है। आगे देखेंगे सरल अर्थ को देखें, सरल अर्थ में क्या दिया है कि दुर्जनों की मित्रता पूर्वाहन की छाया के समान है। पूर्वाहन मतलब पहले की, ठीक, आरंभ में बढ़ी गाढ़ी तथा बाद में जल्दी घटने वाली होती है, जबकि सज्जनों की मित्रता अपराहन की छाया के समान पहले छोटी और बाद में क्रमशः बढ़ने वाली होती है। सज्जन व्यक्ति हमेशा इस बात को क्या करते हैं, सज्जन व्यक्ति हमेशा इस बात को ध्यान में देते हैं कि कब हमें क्या करना है। आगे हमारा अगला श्लोक होगा सातवें नंबर का। ध्यान से देखें सातवें नंबर के श्लोक में उन्होंने क्या दिया हुआ है। यह हमारा भामिनी विलास नामक ग्रंथ से लिया गया है। बहुत सुंदर श्लोक है, यहां पर भी ध्यान रखें कितना सुंदर श्लोक है, आपको पढ़ने से ही पता चल जाएगा। यत्रापि यत्रापि कुत्रापि गता भवेयु और हंसा महिमंडल मंडनाय हानिस्तु हानिस्तु तेषां हि सरोवराणाम एषां मरालैः सह विप्रयोगाः। एषाः एषां मरालैः सह विप्रयोगाः। ध्यान रखें। फिर यहां पर देखें उन्होंने क्या कहा, एक बार थोड़ा सा आप पाठ कर लीजिए अच्छे से, बहुत सुंदर ढंग से। यत्रापि कुत्रापि गता भवेयु हंसा महिमंडल मंडनाय हानेस्तु तेषां हि सरोवराणां येषां मरालैः सह प्रयोगाः येषां मरालैः सह प्रयोगाः। ठीक, अब यहां पर देखें यत्रापि कुत्रापि, यहां भी या कहीं भी, जहां कहीं भी, बोले क्या हो, गता भवेयु, बोले जहां कहीं भी तुम भेजो, किसको, या या कहीं भी, कहीं कहीं की भी शोभा तुम्हें क्या करना है, बढ़ाना है, तो हंसा महिमंडल मंडलाय, पृथ्वी के अंदर कहीं पर भी आप हंसों का क्या करो, आवागमन करो, यहां से वहां ले जाओ, वहां से यहां ले जाओ, कहीं की भी शोभा बढ़ाने की कोशिश करो, लेकिन हानिस्तु तेषाम ही सरोवराणाम, हानि तो आखिर सरोवर की ही होनी है। क्यों? क्योंकि एक तालाब से उठा करके दूसरे तालाब में ले जाओगे तो एक तालाब की तो शोभा घट जाएगी ना। एसाम मरालय सह विप्रयोगा, इसमें वियोग तो विप्रयोग तो किसका, मरालय ही माने हंसों का ही है। हंसों का वियोग होगा और हंसों का वियोग किससे होगा, तालाबों से होगा। इसमें हानि किसकी है, तालाबों की, सरोवरों की ही है, ऐसा इसमें कहा गया। ठीक, ध्यान रखें। अब मान के चलो जैसे एक छोटा तालाब है और उसकी उसकी प्रशंसा या उसकी शोभा किससे है, हंस से है। अगर वहां से आपने हंस निकाल लिया, उस छोटे तालाब को कौन पूछेगा, कोई नहीं पूछेगा। और आप बड़े तालाब में जाकर के उसको वहां पर रख दो, तो बड़े तालाब की तो शोभा पहले भी थी लेकिन और बढ़ जाएगी, लेकिन छोटे तालाब की तो फिर शोभा घट जाएगी ना। इसीलिए तालाबों की ही हानि है, कहीं से भी हंसों को कहीं ले जाया जाए। यत्रापि दीर्घ संधि, यत्र प्लस अपि बराबर यत्रापि, यहां दीर्घ संधि दी गई है।
यत्र प्लस अपि, आ बड़ा आ, दोनों को मिलाया बड़ा आ, बन जाएगा आपका यत्रापि। क्या बनेगा? यत्रापि। और यहीं पर जैसे कुत्रापि, तो कुत्र प्लस अपि, आ प्लस आ, दोनों मिलेंगे बड़ा आ बन जाएगा। और यहां बन जाएगा आपका कुत्रापि, बन जाएगा कुत्रापि। तो दोनों जगह आपकी दीर्घ संधि हो जाएगी, दीर्घ संधि। गता गम धातु, भवेयु आपका कौन सा, एत एताम एयु, विधिलिंग लकार लगा हुआ है, बहुवचनांत रूप है। हंसा माने हंस, महिमंडल मंडनायो, तो यहाँ चतुर्थी विभक्ति का एक वचन रूप लगा, महिमंडल मंडनायो, चतुर्थी का एक वचन रूप लगा है। हानि तु, हानि तो, ठीक, प्रथमा का एक वचन। तेसाम ते तान तई तेभ्य तेभ्यः तेषाम तेषु, षष्ठी विभक्ति का बहुवचन रूप लगा हुआ है, तत्के रूप है। ही सरोवराणाम, षष्ठी विभक्ति का बहुवचन, सरोवरान वराणाम, ठीक, जैसे रामाणाम वैसे सरोवराणाम। एसाम षष्ठी विभक्ति, ये भी यत के, यद के रूप है, तो ये कहां बनेगा? बहुवचनांत में। ए ए एन ए, यहां बनेगा, यहां बनता है के कान, ए यान यई, एभ्या एभ्या एसाम एसाम एसु, षष्ठी विभक्ति का बहुवचन। मरालई में तृतीया विभक्ति का बहुवचन रूप लगा हुआ है, मरालई में तृतीया विभक्ति का बहुवचन रूप लगा, सह साकम समम सार्धम के योग में तृतीया विभक्ति लगी है, विप्रयोगा, ठीक है ना। इसमें वियोग तो क्या है, तालाबों का ही है। भामिनी विलास में ये कहा गया है अन्वय, हंसा यत्र अपि कुत्र अपि महिमंडल मंडनाय गताः भवेयु, हानि तु तेषां सरोवराणाम सरोवराणाम ही भवति, एषां सरोवराणाम मरालय सह विप्रयोगा भवति। यही तालाबों का और हंसों का वियोग होता है। यहां देखें शब्दार्थ, शब्दार्थों को देखें, महिमंडल मंडनायो, पृथ्वी को सुशोभित करने के लिए, पृथ्वी को सुशोभित, मही माने पृथ्वी, मंडल मंडलाय माने सुशोभित करने के लिए, मरालय ही माने हंसों से, विप्रयोग माने अलग होना, सरोवराणाम माने तालाबों या सरोवरों के, सरोवरों के या तालाबों के।
सरल अर्थ को देखें, पृथ्वी को सुशोभित करने के लिए हंस जहां भी कहीं जाएं, पृथ्वी को सुशोभित करने के लिए आप हंसों को कहीं भी ले जाएं, निश्चय ही उन सरोवरों की तो हानि ही है जिनका हंसों से अलग वियोग होना हो, जिनका हंसों से अलग वियोग होना हो, इसमें तो निश्चित हानि सरोवरों की ही है। आठवें नंबर का हमारा श्लोक है, आठवें नंबर का श्लोक दीजिए, देखिएगा कितना सुंदर दिया हुआ है और हित उपदेश नामक ग्रंथ से लिया गया, हितोपदेश। ठीक, यहां पर कौन सा कौन सा भाव हमारे जीवन के लिए छिपा हुआ है वो समझने की कोशिश करना है, और अगर समझ में आ जाए तो डंके की चोट पर जल्दी से कमेंट लिख करके आपको बताना है कि आपको समझ में आ गया, और किस किस को कौन कौन से श्लोक याद हो गए हैं जल्दी से मुझे बताएं। ठीक, चलिए, और लाइक भी करते जाना है, ध्यान रखें। इसमें देखें, गुणा गुणज्ञेषु गुणा भवन्ति ते निर्गुणम प्राप्य भवन्ति दोषाः आस्वाद्य तोयाः प्रवहन्ति नद्या समुद्रमासाद्य भवन्ति पेयाः। दिया हुआ है ना। चलिए यहां पर देखें, गुणा गुणा गुणज्ञेषु गुणा भवन्ति ते निर्गुणं प्राप्य भवन्ति दोषा आस्वाद्य तोया प्रभवन्ति नद्या समुद्रमासाद्य भवन्ति पेयाः समुद्रमासाद्य भवन्ति पेयाः। देखें जरा, गुणा गुणज्ञेषु गुणा भवन्ति, जिनके अंदर कुछ गुण होते हैं, गुणवान व्यक्ति ही गुणों में गुण को समझ पाते हैं या होते हैं, गुणवान होते हैं। ते निर्गुणम प्राप्य भवन्ति दोषा, जब गुणवान व्यक्ति गुणवान गुणी व्यक्तियों के साथ में रखते हैं तो उनकी गुणों की पहचान होती है। लेकिन वही गुणवान व्यक्ति निर्गुणम प्राप्य, अगर किसी निर्गुण व्यक्ति के साथ में पहुंच जाते हैं तो क्या हो जाते हैं, भवन्ति दोषा, दोष युक्त हो जाते हैं। मान के चलिए कि आप, आपका एक मित्र है, बहुत अच्छा है, आप उसके साथ चलते हैं, आप, आपके अंदर अवगुण है लेकिन आप बहुत अच्छे मित्र के साथ में संगति करते हैं तो आपको लोग अच्छा ही समझेंगे। क्यों? क्योंकि वो व्यक्ति अच्छा है। और अगर आप किसी दुष्ट व्यक्ति के साथ में संगति करते हैं और आप अच्छे हैं तो व्यक्ति आपको दुष्ट ही समझेगा। मतलब सीधा सीधा उदाहरण है, एक चोर के साथ में आप घूमेंगे तो आप भी चोर ही कहलाएंगे। आपने कभी चोरी नहीं की, आपने कभी अनिष्टता नहीं की, लेकिन अगर आप किसी अनिष्ट व्यक्ति के साथ में हैं, किसी दुर्जन व्यक्ति के साथ में हैं, तो आपकी छवि भी धूमिल होगी। ये बिल्कुल कंफर्म है। ठीक, यही यहां पर बताया गया है कि गुणा गुणज्ञेषु गुणा भवन्ति, गुणवान व्यक्ति गुणी के साथ में रहता है तो गुणवान ही कहलाता है, लेकिन अगर वही ते निर्गुणम प्राप्य भवन्ति दोषा, अगर वही गुणवान व्यक्ति किसी निर्गुण के साथ में संगति प्राप्त कर लेता है तो वह दोषी कहलाने लगता है, दोष युक्त हो जाता है। बोले कैसे? बोले देखो, आस्वाद्य तो या प्रवहंति नद्या, मीठे मीठे स्वादों वाली प्रवहंती नद्या, नदियां, नदियों में कितना सुंदर स्वादिष्ट जल होता है, वह नदियां कितनी सुंदर होती हैं, सब लोग जल पी लेते हैं नदियों का, लेकिन समुद्रमासाद्य भवंत पेया, लेकिन समुद्र को जैसे ही प्राप्त कर लेती हैं, समुद्रम आसाद्य, समुद्र को प्राप्त करके वह अपने गुणों को भूल जाती हैं और फिर वह क्या हो जाती हैं, भवंत्य अपेया, फिर वह पीने योग्य नहीं रह जाती। स्वादिष्ट जल हम लोग पीते हैं और लेकिन जब वह समुद्र में मिल जाती है तो उनका जल फिर पीने योग्य नहीं रह जाता। उसी प्रकार से गुणवान व्यक्ति गुणवान की ही प्रशंसा करता है, निर्गुण की नहीं। ध्यान रखें, इसीलिए संगति भी हमें चुनाव करना पड़ता है, जीवन के लिए बहुत कुछ जरूरी है। चलिए यहां देखें, गुणा प्रथमा का एक वचन, गुणज्ञेषु में सप्तमी का बहुवचनांत रूप लगा हुआ है, गुणाह फिर यहां पर लगा हुआ है प्रथमा का एक वचन, भवंती, ठीक, यहां पर भवति भवता भवंती, लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचनांत रूप लगा हुआ है। ते सहतौते, यहां पर भी बे, तो बहुवचनांत रूप लगा है प्रथमा का। निर्गुणम प्राप्य, प्रा उपसर्ग पूर्वक आप धातु से ल्यप प्रत्यय से प्राप्य बन गया है। भवंती लट लकार बहुवचन का रूप है। दोसाह दोसाह दोसौ दोसाह, प्रथमा का बहुवचन रूप लगा हुआ है दोसाह। आस्वाद्य तोयाह प्रथमा का यहां पर भी बहुवचनांत रूप लगा हुआ है। प्रवहंती, प्रवहंती तो प्रा उपसर्ग है, वहति वहता वहंती, तो यहां पर भी आपका बहुवचनांत रूप लगा हुआ है। नद्याह में भी प्रथमा विभक्ति का बहुवचन रूप लगा है, नदी के रूप है, इकारांत स्त्री के रूप चलेंगे तो नद्याह बनेगा, प्रथमा का नदी बनेगा नदी, नद्यौ नद्याह। समुद्रम आसाद्य, समुद्रम अलग हो जाएगा, असाध्य अलग हो जाएगा। समुद्रम माने समुद्र को, असाध्य माने प्राप्त करके और या मिल करके। भवंती अपाय अपेया, भवंती अलग हो जाएगा, अपेया माने ना पीने योग्य, और भवंती भू धातु से लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप है। यहाँ यण संधि होगी, ध्यान रखना। और पूरे पद में देखा जाए तो प्रथमा का बहुवचनांत रूप लगा हुआ है। रामः रामौ रामः भवन्तु पेयः भवन्तु पेयौ भवन्तु पेयाः बन जाएगा। हितोपदेश अन्वय, गुणज्ञेषु गुणाः गुणाः भवन्ति ते गुणाः निर्गुणं प्राप्य दोषाः भवन्ति। आस्वाद्यतोयाः नद्याः प्रवहन्ति ताः एव नद्याः समुद्रम आसाद्य अपेयाः भवन्ति। समुद्र को प्राप्त करके अपेय हो जाती हैं ऐसी नदियां।
अन्वय के बाद इसका शब्दार्थ देखेंगे। शब्दार्थ में क्या दिया हुआ है? गुणज्ञेषु का मतलब होता है गुणों को जानने वालों में, गुणों को जानने वालों में। निर्गुणम का मतलब गुण रहित, आस्वाद्य तोयाह का मतलब स्वादिष्ट जल वाली, स्वादिष्ट जल वाली। और प्रवहंती का मतलब होता है बहती, प्रवहंती का मतलब बहती। और आसाद्य का मतलब पाकर, आसाद्य का मतलब पाकर के। अपेयाह माने न पीने योग्य, अपेयाह का मतलब न पीने योग्य। समझ में आ गया ना? आगे देखें सरल, सरल अर्थ को देखें। गुणों को जानने वालों में गुण होते हैं, गुणों को जानने वाले में गुण होते हैं और गुण रहित को पाकर वे गुण दोष हो जाते हैं, गुण दोष हो जाते हैं। स्वादिष्ट जल वाली नदियां बहती हैं, लेकिन समुद्र को पाकर के वही नदियां ना पीने योग्य हो जाती हैं। समुद्र को पाकर के वही नदियां क्या हो जाती हैं? ना पीने योग्य हो जाती हैं। समझ में आ गया? मतलब संगति का जीवन में बहुत बड़ा महत्व है, इसलिए संगति का भी चुनाव हम लोगों को बहुत सोच-बूझ के साथ करनी चाहिए। हमेशा हम स्कूल जाते हैं, विद्यालय जाते हैं, तो हमें ऐसे छात्र की संगति करनी चाहिए जो पढ़ने में अच्छा हो, ठीक, और हम भी उसके समान बने। अगर हमसे हम हमसे तीव्र है तो उसके साथ अच्छे व्यक्ति की, कुल मिलाकर के कहने का मतलब यही है कि अच्छे व्यक्ति की संगति करनी चाहिए जिससे कुछ आगे चल कर के हमें कुछ सीख मिलता है। ध्यान रखना। तो इस प्रकार की संगति आपको करना है। यहाँ आपके ये पूरे आठ श्लोक हो चुके हैं और आठों श्लोकों के बाद कंप्लीट चैप्टर को हमने कर लिया है। कंप्लीट चैप्टर रिवीजन में कहीं पर भी कोई भी समस्या अगर जा रही है, मैंने समय को काफ़ी बचा लिया है इसमें, ठीक, तो आपको अगर कहीं पर भी समस्या जा रही है तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप लिख करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक करते जाएं। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्यों? क्योंकि भारत का एकमात्र ऐसा प्लेटफॉर्म जो आप लोगों को हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन दे रहा है। हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन का मतलब ही होता है निःशुल्क शिक्षा, कोई भी रुपया पैसा नहीं लिया जाता आपसे। फिर और संपूर्ण कोर्स, सभी विषय, Hindi medium, English medium, UP board, Bihar board, MP board, सब कुछ आपको यूट्यूब पर मिल रहा है प्लेलिस्ट में। बस चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, तब प्लेलिस्ट पे आपको सब कुछ मिलेगा। टाइप करिए जो भी आपको सब्जेक्ट चाहिए सारे मिलेंगे सीक्वेंस के साथ, क्रम के साथ, एक एक चैप्टर के आपको बिल्कुल विथ चार चार पाँच पाँच पार्ट मिलेंगे, उसके चैप्टर का एक्सप्लेनेशन मिलेगा, एनसीईआरटी सॉल्यूशन मिलेगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट मिलेंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे, सब कुछ मिलेगा, कंप्लीट चैप्टर मिलेगा, सब कुछ मिलेगा। मस्ती के साथ पढ़ो, क्या दिक्कत है, बस सब कुछ शेयर कर दो, धूम मचा दो कि ऐसा प्लेटफॉर्म दोबारा आप लोगों को फिर नहीं मिलेगा, ध्यान रखना, ठीक। लेकिन जाते जाते मैं आपको एक और बात कहना चाहता हूं, परीक्षा को ध्यान में रखते हुए magnet brains के द्वारा कक्षा सातवीं से लेकर के कक्षा बारहवीं तक के हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के बहुत सुंदर तरीके से शिक्षकों के मार्गदर्शन में और टीम के परिश्रम से नोट्स तैयार हुए हैं। वो नोट्स आपकी परीक्षा में आपके उत्तम और श्रेष्ठ अंक लाने में आपकी मदद करेंगे।
सूचना जानकारी कैसे मिलेगी वो मैं आपको बता दे रहा हूं। नीचे जाएंगे आप वीडियो के नीचे तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ई नोट्स और ई बुक्स की संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो जाएगी। ध्यान रखिएगा, बहुत जल्द मैं अगला वीडियो लेकर के आऊंगा। तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। जयतु संस्कृतम, जयतु भारतम।